So hey guys and welcome back to my channel. तो ये है मेरे चैनल का firstvlog जो कि है थर्टी फर्स्ट दिसंबर यानी कि लास्ट डे का। सबसे पहले सुबह होते ही मैं गई अपने वेन्यू पर, जहाँ पर हम सब बच्चों ने, कॉलोनी वालों ने मिलकर सोचा था कि पार्टी करेंगे। वो है ये खेत। यहाँ पर हमने एक जो ये ट्रायंगल सा बना है, यहाँ पर हम जो है बॉन फायर लगाएंगे। यहाँ पर हम सब बच्चे बच्चे, यहाँ पे मेरे पापा भी, हम लोग यहाँ पे बेसिक लाइट्स लगाने के लिए साइड में जो बैम्बूज के स्टिक होती हैं उनको यानी कि खड़ा करने के लिए गड्ढे कर रहे हैं। तो वही दोनों तरफ काम जारी है। तो हम लोग टेंट वगैरह का ज़्यादा खर्चा नहीं करेंगे क्योंकि दो सौ दो सौ में कितना ही कॉन्ट्रो हो सकता है, कितना ही टोटल हो सकता है। तो बेसिकली हम जितना हल्का फुल्का हो सके बट अच्छा हो सके वो अरेंजमेंट कर रहे हैं। यहाँ दी मुझे कह रही थी कि आजा मनीषा चलो गड्ढे का मुआयना करते हैं, तो हम वही करने गए थे। गड्ढा
गड्ढे की गहराई तो काफी ज्यादा है, सख्त गड्ढा।
सो, इन सारी चीज़ों के बाद जब बैम्बू स्टिक हमारी लग गई तो हमने उसके साइड में छोटे छोटे पत्थर की हेल्प से उसको स्टेबल कर दिया। एंड कुछ टाइम बाद हमारी नीलम दी आ जाती हैं, जिनका ये पूरा आइडिया था पार्टी ऑर्गेनाइज़ करने का कि सारे कॉलोनी वाले मिलकर, हम सारे बच्चे मिलकर ऐसा कुछ न्यू ईयर पर ऑर्गेनाइज़ करते हैं। तो वो हमसे पूछ रहे थे कि तुमने सुबह से क्या किया, तुमने क्या क्या काम किया। एक्चुअली इनकी शादी हो चुकी है तो ये हमारी कॉलोनी में नहीं रहती हैं, बट ये ऐसे इवेंट्स में हमारे साथ इन्वॉल्व होती हैं। सो, अब बैम्बू स्टिक लग जाने के बाद, स्टेबल हो जाने के बाद, जो ये जो ख़राब लड़ियाँ हैं, जो लाइट्स हैं, हम इसको रस्सी की तरह यूज़ कर रहे हैं, जिसके ऊपर हम जो चलने वाली लाइट्स होंगी, जो वर्किंग लाइट्स हैं, उसको लगाएंगे। तो यहाँ पर हम इसको एक तरह से बांध रहे हैं ट्रायंगल शेप में, क्योंकि हम ज़्यादा लाइट्स वगैरह ऑर्गेनाइज़ नहीं कर रहे हैं, सारी हमारे घर की हैं कि अपने घर से ला करके बस उसको चिपका दे रहे हैं डंडे पे। और अब जो दी हैं वो हमें बता रही हैं कि उनके स्पीकर्स कहाँ रखे हैं, ताकि हम थोड़ा म्यूज़िक के साथ एंजॉय करके काम कर सकें। तो अब हम जा रहे हैं स्पीकर्स लेने के लिए। मैं जा रही हूँ इस सांता क्लॉज के साथ स्पीकर्स लेने के लिए उनके घर। तो बेसिकली यहाँ पर जो भी लोग होने वाले हैं अवेलेबल, वो सारे कॉलोनी के होने वाले हैं। तो अभी हम कॉलोनी में आगे बढ़ते हुए जा रहे हैं अपने स्पीकर्स लेने के लिए। और हमारी कॉलोनी को देखिए, कितनी सुंदर कॉलोनी है, कितनी साफ़ सुथरी। यहाँ पर अभी नई नई रोड बनी है तो उससे इसकी जो शोभा है वो और भी बढ़ चुकी है। ये है कालू, हमारी कॉलोनी का कंबाइंड पेट डॉग। ये सबके घर में जाता है, सब इसको बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। सो बेसिकली यहाँ पर हमारे घरों को भी देखिए, कितने आलीशान घर हैं हमारी कॉलोनी के, कितने साफ़ सुथरे। और अब हम आ चुके हैं दी के घर स्पीकर्स लेने के लिए।
आंटी नमस्ते, अंकल नमस्ते, दादी नमस्ते, दादा नमस्ते। हाँ जी, यूट्यूब पर डाल लूँगी मैं।
चल बे ढक्कन।
स्पीकर कहाँ रखा था? यहाँ बोला ना यहाँ।
हाँ। सो, हमने स्पीकर्स ले लिए हैं। अब स्पीकर्स लेकर हम जा रहे हैं वापस अपने ही वेन्यू में।
और मजदूर आ चुका है हमारे साथ, सस्ता मजदूर।
अच्छा, एक अंकल हैं, मैंने तो देखा ही नहीं अंकल को।
मैंने सोचा उधर की साइड में दिख तो रहे नहीं है।
गरम गरम खाना।
एक और मज़ेदार चीज़ बताती हूँ मैं आपको। ये जो यहाँ पर लड़ियाँ लग रही हैं, ये जो यहाँ पे लाइट्स हैं, इनमें से कोई भी जलती नहीं है। कीर्तन मंडली वालों का स्पीकर हम उठा के ले आए।
सो, हम लोग यहाँ पर अप्रॉक्स साढ़े दस बजे के आसपास सबके सब आ गए थे। इन लोगों ने और बारह बजे एक बजे के आसपास सिर्फ एक दो डंडे और इस लाइन लगाने में ही बहुत टाइम लगा दिया था। और ये दिन के टाइम की बात है जब यहाँ पर लेडीज़ भी हमारी हेल्प करने लग गई थी कॉलोनी की और हम लोग यहाँ पर मैदा को गूँथ रहे थे भटूरे बनाने के लिए। फिर शाम को चार या पाँच बजे के आसपास हम लोग गए थे आटा लेने के लिए। एक जगह गए वहाँ दुकान बंद थी और दूसरी जगह हम जा रहे हैं। एक्चुअली हुआ ये कि हम लोगों ने पाँच किलो मैदा रखा था पूरी कॉलोनी के लिए जो कि इनफ था, लोग कम थे। बट अचानक से सडनली अगले दिन यानी कि थर्टी फर्स्ट को ही लोग ज़्यादा हो गए तो हमें लगा कि जो है वो कम होगा तो हम और ले आते हैं। बट हम जहाँ दूसरी जगह चक्की में गए थे हमें वहाँ भी आटा नहीं मिला, वहाँ ख़त्म हो रखा था तो हम निराश होकर अब किसी दूसरी दुकान से परचेज़ करेंगे। सो हम चले गए असवाल बेकर्स क्योंकि हम लोगों ने दिन में से कुछ नहीं खाया था तो हमने कहा चीज़ पेटीज़ पैक करा लेते हैं सब बच्चों के लिए यानी कि सब हम हम लोगों के लिए। सो हम लोग पहुंच गए असवाल बेकर्स, वहाँ की चीज़ पेटीज़ का हमने ऑर्डर कर दिया कि थ्री पेटीज़ पैक करके दे दीजिए और हम लोगों ने वहीं इसके बगल वाले शॉप से ही आटे को परचेज़ कर लिया और हमने वहाँ पे पेस्ट्रीज़ भी खाई। फिर हम लोग चल दिए अपने वेन्यू पर। यहाँ पर जो है डीजे आ चुका था और यहाँ पर अब जो लेडीज़ है अपने लिए चूल्हा लगा रही थी भटूरे बनाने के लिए और अब जो है लाइट्स वगैरह भी ऑलमोस्ट लग चुकी थी, ज़्यादा डेकोरेशन नहीं किया था क्योंकि बजट कम था। और अब देखिए यहाँ पर सबके सब आ चुके हैं, बच्चे तो पहले ही पहुँच चुके हैं ये। और ये देखिए डीजे स्नेक आ चुका है हमारा यहाँ पर बिल्कुल, ये देख। और यहाँ पर हमारी कॉलोनी के कुछ शैतान बच्चे। और फिर शाम को फाइव थर्टी के आसपास हम लोग गए थे चाउमीन लेने के लिए क्योंकि हमें लगा था हम बच्चों के लिए खाना ही नहीं बचेगा, कॉलोनी वालों के लिए ही पूरा हो जाएगा। तो हम लोग अपने लिए अलग से कुछ लेने के लिए गए थे कि अगर कुछ कम पड़ता है तो हम उस चीज़ को खा लेंगे। सो हम लोग चाउमीन लेने चले गए, बट जिस शॉप से हमें चाउमीन लेने की सोची थी वो शॉप ही बंद थी, हमारा बैड लक। तो हम किसी और शॉप की खोज में चले गए और देखते ही देखते पता नहीं कब यानी कि अंधेरा होना स्टार्ट हो गया, एकदम फॉग सा हो गया और ट्रैफिक तो इतना ज़्यादा ट्रैफिक, ओ my God, आप देख सकते हो कितना ज़्यादा लिटरली ट्रैफिक था। तो हम किसी और शॉप से चाउमीन लेने के बाद चले गए अपने वेन्यू पर, साढ़े छः बज चुके थे। और फिर हम लोग अपने वेन्यू में चले गए, वहाँ पे हम सब लोग जाके तैयार हुए अपने घर से। और फिर आठ बजे की ये वीडियो है। यहाँ पर पहले हमने सब बच्चों को खिलाया खाना एकदम गढ़वाली स्टाइल में, पूरी पंगत लगाई थी नीचे। और ये देखिए हमारी कॉलोनी की आंटी जिनका भटूरे का आइडिया था, ये आंटी वो है।
सो बेसिकली सब लोगों ने बहुत इन्जॉय किया, सब लेडीज़ वगैरह एक साथ बैठ रखी थी, बहुत अच्छा लग रहा था क्योंकि बहुत ही टाइम बाद ऐसे पूरी कॉलोनी वाले एक साथ इकट्ठे हुए थे। और ये वो लाइट्स का अरेंजमेंट है जो ये लड़के सारी सुबह से कर रहे थे। यहाँ पे बॉनफायर है। और एक चीज़ और बहुत ज़्यादा बुरी हम लोगों के साथ कि हमारे आने से पहले ही इन लोगों ने बॉनफायर को जला दिया था। हम लोग बॉनफायर जलते हुए देख भी नहीं पाए, हम लोग बाद में पहुँचे। सो सब लोग इस बॉनफायर के आसपास ही बैठ रखे थे सारी रात बारह बजे तक। और यहाँ पर नाच गाना भी शुरू हो चुका था इस टाइम तक कि फिर पहले हम लोगों ने सबको खाना खिलाया, सब लोगों को, सब कॉलोनी वालों को, और फिर हम लोगों ने साथ में बैठकर खाना खाया। हमारे दी और जीजू भी आ रखे थे और फिर पूरी रात सब लोगों ने डांस किया बारह बजे तक। सो बारह बजने के बाद सब घर चले गए और बारह बजे के बाद हम लोगों ने वो चाउमीन खाए जो हम साढ़े छः बजे लेकर आए थे, बट बहुत मज़ा आया। रात को घर जाते जाते हमें अप्रॉक्स एक बज गया था और फिर हम लोग घर जाकर सो गए। सो वेल ये था मेरा first vlog and I hope आप लोगों को अच्छी लगेगी video. So do like, comment, share and subscribe to my channel.